हाई दोस्तों पिछले कुछ वीडियो के अंदर हम लोग पावर एक्वेशन के बारे में बात कर रहे थे सिंक्रोनस मशीन की जिसके अंदर हमने यह देखा कि डेबलट पावर कैसे निकालते हैं आउटपुट पावर कैसे निकालते हैं और मोटर के केस में हमने देखा डेबलट पावर और इन्पूट पावर फिर मैंने आपको यह भी समझा है maximum power की क्या condition है stability की क्या condition है stability condition क्या आई थी delta less than theta is ठीक है इसके बाद हमने बात कि अगर armature resistance ignore कर दिया जाए तब power की equation क्या बनते है ये भी हम लोगों ने देखा और फिर मैंने specifically आप लोगों से बात की reactive power के बारे में जिसमें हमने देखा under excited over excited normally excited ये terms का meaning क्या होता है और in terms के हिसाब से किस तरह से generator और motor lagging या leading power factor पे operate करते हैं अब देखो अभी तक जो भी information हमने gain की है power equation से उसके basis पे कुछ graph draw किये जाते है synchronous machine के लिए जिसे कहते हैं वी कर्व ठीक है और एक और graph हम ड्रॉ करते हैं जिसे कहते हैं inverted V कर्व और यह दोनों ही machine के लिए draw होते हैं for the case of generator as well as the case of motor तो हमें V कर्व और inverted V कर्व के बारे में बात करनी है alternator और motor दोनों के लिए ठीक है तो पहले लिखना the plot of armature current versus the field current for a constant power is called as V कर्व next point the plot of power factor versus field current at a constant power is called as inverted V कर्व तो अपने पास दो तरह के कर्व आने वाले हैं V कर्व और inverted V कर्व वी कर्व में plot करोगे armature current versus field current और inverted V कर्व में power factor versus field current लेकिन दोनों ही graph में condition क्या है that load must be constant तो सबसे पहले alternator से start करता हूं ठीक है पहले बात करने वाला हूं alternator की अब मैं यह बोल रहा हूं यह मान के चलो कि आउट्पुट पावर इस constant ठीक है आउट्पुट पावर क्या होती है generator की वी टी आई ये कॉस फाइड ठीक है इस constant अब मान लो कि generator इस connected टो infinite बस बार का मतलब देखो बेसिक सा इतना होता है कि इस पर लार्ज नंबर ऑफ जनेरेटर्स कनेक्टेड है तो लार्ज नंबर ऑफ जनेरेटर्स जब connected होते हैं तो हम यह कहते हैं वी टी and frequency are constant अभी के लिए इतना basic याद रखो बस कि वी टी और frequency constant होते हैं for the case of our infinite बस बार अगर वी टी constant है तो यह जो equation हमने लिखे इसको नीचे लाते वे मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि आईए कोस फाई अब हमने तो पावर की एक और एक्वेशन पढ़ी है जो पिछले कुछ वीडियो में हमने कवर किया है कि पावर का एक्स्प्रेशन यह भी होता है इसका मतलब है आहको एक्षेस्टेश्टेंस इगनोर अब देखो वीटी तो फिक्स है अक्षेस्द अगर फ्रिक्वेंसी भी कॉंस्टेंट आने वाला है तो अपने पास दो एक्वेशन आगही तो आये कॉसफ़ाइब और एक इसका फेजर डाइग्राम बनाना पड़ेगा फॉर दी केस ओफ और अल्टरनेट अब फेजर डाइग्राम कैसे बनता है सबसे पहले देखो वीटी बना लेंगे वीटी तो फिक्स रखना है न यह हो गया वीटी अभी के लिए आईये लेलो एक जैसे मैंने बोल दिया आईये वन लैक कर रहा है और इसका एंगल है फाइवन अब हमें क्या पता है कि आईये कॉस फाई आईये कॉस फाई होगा वर्टिकल कंपोनेंन और साइन फाई हो ओर इंटल कंपोनें तो हम यह बोल देंगे की करेंट का वर्टिकल कंपॉनेंट इस बहुत आना चाहिए आईये कॉस फाई तो इसमें लिख ना Ia cos phi represents the component of current in the same phase as the voltage or the vertical component which must remain constant. यानि देखो Ia cos phi कितना भी आईए बदले इतना ही आना चाहिए. दो लाल लाइन के बीच का difference. अब हमें क्या पता है जन्रेटर के अंदर E M F कैसे निकलता है अगर आरे इग्नोर्ड है तो E F होता है V T प्लस जे आईए एक्सेस यह होता है E F तो जे आईए जे आईए का मतलब आईए में 90 डिगरी का शिफ्ट और कैसा शिफ्ट क्लॉक्वाइज या एंटी क्लॉक्वाइज प्लस 90 है इसलिए एंटी क्लॉक्वाइज यह 90 डिगरी हो गया यह आ गया आईए वन एक्सेस अब यह दोनों जुड़के क्या बना देंगे एंटी से कितना एंगल लीड करता हमेशा डेल्टा तो यह हो गया डेल्टा वन अब हमारे पास दूसरी कंडीशन और थी कि इस साइन डेल्टा मस्त बी कॉंस्टेंट अब इस साइन डेल्टा क्या होगा एस के बीडों कंपोरेंट होंगे होरिजॉंटल और वर्टिकल तो EF sin delta जो होगा न वो यह होगा यह constant आना चाहिए ठीक है क्योंकि delta vertical से angle है तो vertical component हुआ cos delta और horizontal हुआ sin delta यानि EF का जो phaser का tip है वो इस blue line पे ही लाई करें एसे ही आये के phaser का tip red line पे ही लाई करें त्यारा लिख भी लेना अपनी language में लिख लेना कि आये का tip red line पे लाई करना चाहिए और EF का tip blue line पे अब देखो एक और EF मैं ले लेता हूँ delta 2 अब देखो आये टू एक्सेस ऐसा हो गया horizontal यानि आये टू कैसा आया होगा वर्टिकल और उसका tip red line पे बात समझे मैंने EF ऐसा लिया ही है जिसके अंदर जो वोल्टेज का ड्रॉप है वह horizontal आ जाए इसको मैं कहा देता हूँ EF2 अब एक और ज्यादा नीचे ले लो माल लो यहां ले लिया EF3 यह आ गया IA3 एक्सेस अब यह जो IA3 एक्सेस है यह किसी पर पर्पेंडिकलर होगा करेंट पे करेंट ऐसे होना चाहिए तो करेंट कैसे आ जाएगा इस टाइप से IA3 और यह एंगल पाई 3 यानी करेंट लीड करने लगा देखो इस डिरेक्शन में तो बोला है मैंने करेंट आईए एक्सेस और आईए आपस में पर्पेंडिकुलर वाते हैं तो मैंने आईए एक्सेस पर्पेंडिकुलर बनाया वही हमारा आर्मेचर करेंट है अब देखो हमें प्लौट किया करना है एक्सा कार्थ और यह प्लौट करनास और पावर फेक्टर का अर्मेचर करेंट और और पावर फेक्टर दो ग्राफ बनाने और किसके अगेंस्ट बनाने maximum फील्ड करेंट के अगेंस्ट बनाना पड़ेगा अब अगर देखो ऐसा करने वाले हो तो यह करो कि फील्ड करेंट को ग्रैजुली इंक्रीज करो आई एफ को ग्रैजुली इंक्रीज करो तो हम क्या कहते हैं एज आई एफ इंक्रीज इस एज आई एफ इंक्रीज जो इम आता है वह कितना होता है 4.44 एफ एन पी एच पाइएम के डबलू अब यह जो फाइएम है यह तो खुद आई एफ के प्रपोर्शनल होता है तो इसका मतलब है एज आई एफ इंक्रीज जो इम एफ है वह इम एफ भी बढ़ता है फील्ड करेंट के साथ साथ इम एफ भी ग्रो करता है अब यह जो फेजर हमने बनाये इस पर ध्यान दो 3 से बड़ा लेंथ है 2 का 2 से बड़ा लेंथ है 1 का तो हम यह कह सकते हैं आई एफ 3 से बढ़ा होगा आई एफ 2 और आई एफ 2 से बढ़ा होगा आई एफ 1 क्योंकि एम एफ भी ऐसे ही बढ़ रहे हैं तो अब हमें यह देखना है कि फिल्ड करेंट बढ़ाते वे हम थर्ड वाले केस से से फर्स्ट वाले केस की तरफ जा रहे हैं तो चेंजेस क्या-क्या आ रहे हैं पहले changes में किसके बारे में बात करनी है armature current और दूसरी हमें बात करनी है power factor अब armature current को ही देखे armature current गया Ia3 से Ia2 पे और फिर Ia1 पे अगर ये एक right angle triangle की तरह view करो तो right angle triangle में जो perpendicular होता है वो smallest side होती है और hypotenuse जो होता है वो largest side होती है तो इसका मतलब क्या हुआ Ia3 और Ia1 हमेशा Ia2 से बड़े ही होंगे बात सोचके देखो Ia2 vertical है अगर graph में भी देखोगे फेजर में भी देखोगे ये चीज़ clear समझा रही है कि Ia3 और Ia1 Ia2 से बड़े है तो मैं यहां observation लिख देता हूँ observations Ia3 and Ia1 are greater than Ia2 ठीक है अब ऐसी power factor की बात कर लो पहले Ia3 3 से 1 की तरफ जा रहे हो ना Ia3 leading था Ia2 unity था VT और Ia same phase में थे और Ia1 lagging था तो मैं कहता हूँ power factor 3 lead power factor 2 unity power factor 1 lag तो यह trend बन रहा है armature current और power factor का अब अगर यही trend बनने वाला है तो इससे graph कैसे draw होगा इस पे बात करते हैं थेक है तो यह remove कर रहा हूं अब देखो Ia में क्या समझा रहा है कि 3 से 1 की तरफ जाते वे पहले 2 पढ़ेगा पहले EF3 फिर EF2 और फिर EF1 तो अगर field current को बढ़ा रहे हो सबसे पहले field current रहेगा IF3 फिर वो हो जाएगा IF2 और फिर वो हो जाएगा IF1 तो 3 वाला current ज्यादा 2 वाला कम फिर 1 वाला फिर से ज्यादा तो इसमें लिखना As field current is increased from IF3 to IF1, the armature current first decreases from Ia3 to Ia2 and then again increases from Ia2 to Ia1 पहले armature current घटता है और फिर armature current बढ़ता है ऐसी power factor की बात कर लेते हैं अगला point लिखो As field current is increased from IF3 to IF2, power factor goes from leading to unity and if the field current is further increased from IF2 to IF1, power factor goes from unity to lagging पहले leading से आएगा unity पे और फिर unity से जाएगा lagging पे तो पहले अगर armature current की बात की जाए तो हमें graph बनाना है armature current versus field current हमने क्या बोला हमने बोला भई पहले armature current घटता है थ्री से टूपे जाता है और फिर बढ़ता है तो armature current पहले घटता है और फिर बढ़ता है अब यह मानलो यह वाला graph नो लोड के लिए अगर बनाए ठीक है अब हम लोग क्या कहेंगे कि यह वाला जो minimum armature current है वो कौनसा है आये टू तो यहां पर power factor क्या रहेगा unity और यहां पर machine को कह सकते हो नौर्मली excited. यूनिटी power factor की condition होती है नौर्मली excited नौर्मल excitation से नीचे होता है under excited और इससे उपर होता है over excited अब generator की बात चल रही है under excitation का मतलब कि excitation कम है तो armature reaction कैसा होना चीए magnetizing और वो होता है leading power factor पे इसलिए इधर power factor आता है leading और इधर power factor आता है lagging बात क्लियर हुए अब देखो no load का मतलब है कि कोई load connected नहीं है यह माललो load connect कर दिया जाए load connect कर दो या ज्यादा पावर अगर machine से ड्रॉ करोगे तो armature current ज्यादा ही आयेगा तो ज्यादा power ड्रॉ करने से ज्यादा current आता है यह माललो P3 P2 P1 तो P3 greater than P2 greater than P1 जतना ज्यादा power ड्रॉ करोगे उतना ही ज्यादा current required होगा अब यह जो यूपीएफ वाले points है इनको अगर जोड़ दो तो यह यूपीएफ का compounding curve आता है याद करो alternator की characteristic में हमने दिखाये थे compounding curve जो last curve होते थे उसमें हम आईएफ वर्दिस आईए plot करते थे तो आईएफ वर्दिस आईए में अगर यूपीएफ का curve देखोगे तो ऐस से जाता है और लैगेंग वाला इधर से यह कौन से graph है इसके उपर compounding curve तो compounding curve भी superimpose कर सकते हैं in case of V curve क्योंकि उसमें आईएफ वर्दिस आईएफ तो plot करते हूं एक बार यह वाला in which we study variation of field current with armature current at different power factors ठीक है next point लिक हो as the load on alternator is increased the V curves are shifted upwards because higher load requires higher amount of armature current hence for same power factor the current will increase for same power factor the current will increase